इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आप इस वीडियो को देख के कहेंगे कि मजा आ गया भाई। हल्दी एक है, इसके फायदे हमारे पशुओं को अनेक हैं। मैं आपको इसको देने की इतनी अच्छी विधि बताऊंगा और इसके जो फायदे हैं वो, वो सुन के तो आप हैरान ही हो जाएंगे। बस आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। जो दोस्त पहली बार आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, घंटी भी दबाएं। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं हल्दी है वो एंटी बैक्टीरियल होती है, अपने आप में एक बहुत बड़ी औषधि है, बहुत बड़ा सुपर फूड है। सबसे बड़ी समस्या क्या है हमारे पशुपालकों की, पशु गाभिन नहीं रहते, रिपीटर होते हैं। इसके बड़े कारण क्या हैं? इसका बड़े कारणों में से एक कारण है आपके पशु की बच्चादानी में, गर्भाशय में इन्फेक्शन होना। इन्फेक्शन के लक्षण क्या होते हैं? प-, वाइट वाइट सा पानी आता है, बहुत बार बहुत ज्यादा मात्रा में आता है, तो वो इन्फेक्शन का एक बड़ा कारण है। तो इसका आप प्रयोग कीजिए। प्रयोग करने की विधि क्या है? आप पूछेंगे विधि क्या है?
मेरे पास तीन आइटम्स हैं, घी है, हल्दी है और रोटी है। तीनों को मैं दूंगा एक बड़े अच्छे तरीके से।
आपको 2 रोटी लेनी है, थोड़ा सा उसमें घी डालना है और 1.5 से 2 चम्मच आपको हल्दी के डालने हैं और आपको अपने पशु को 4 से 5 दिन कम से कम देनी है। तो आपको आपके पशु में जो ये प्रॉब्लम है उसका इलाज हो जाएगा आपका। आपके पशु को घाव है कहीं पे, सरसों का तेल लीजिए और हल्दी लीजिए, दोनों का लेप कर दीजिए। जो गांव से है उनको ये तो पता है, लेकिन बेसिक चीज है, मैंने बताया जो लोग नए हैं। अब मैं बताता हूं कुछ और खास बातें। अगर आपके पशु के मुंह में छाले हैं, हल्दी लेनी है, नमक लेना है और तेल लेना है, तीनों का मिक्सचर बना के आपको आपके पशु के मुंह में लगा देना है, हल्की हल्की सी मालिश कर देनी है, क्योंकि छाले होना पशु में बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम हो गई है, पशु खाते नहीं है, दूध कम हो जाता है। तो आप इसको लगाएं, इसका रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा। अगर आपके पशु के जो जोड़ है उसमें सूजन आ गई है, आपने देखा होगा कि कुछ पशुओं का जो घुटना होता है बहुत बड़ा हो जाता है, पशु चल नहीं पाता है, हुप्स में दिक्कत आती है, तो आपको हल्दी लेनी है, फिटकरी लेनी है, चूना लेना है, तीनों का लेप बना के आपको अच्छे से पट्टी में बांध देना है। इसका रिजल्ट आपको मात्र 2 से 3 दिन में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। एक हफ्ता तक आप इसको कंटिन्यूसली लगाएं, आप देखेंगे आपका पशु बिल्कुल हष्ट-पुष्ट हो जाएगा। एक और बोनस टिप्स मैं आपको देना चाहूंगा। आपके पशु को कोई ना कोई दर्द है, आपका पशु घास नहीं खा रहा है, जुगाड़ी नहीं कर रहा है, दिक्कत है, आपको लग रहा है कोई ना कोई तो दिक्कत है भाई, तो आपको हल्दी लेनी है, दूध लेना है और गुड़ लेना है, तीनों का मिक्सचर बना के आपको अपने पशु को पिलाना है। इससे क्या होगा, ये एक नेचुरल, इंसान भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, नेचुरल रिलीफ मिलती है, नेचुरल पेन किलर है। पेन किलर का भी इस तरीके से आप फायदा ले सकते हैं। बहुत सारे लोग कहेंगे भाई बीमार होगा तभी हम पशुओं को हल्दी देंगे, नहीं, गलत बात है। आ, ये एक नेचुरल सुपर फूड है जो कि हमारे, हमारे पशुओं को देना बहुत जरूरी है। हफ्ते में 2 बार इसका प्रयोग आप जरूर करें, क्योंकि इससे जो आपको रिजल्ट मिलेगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। आप 6 महीने तक लगातार अपने पशु को हफ्ते में 2 दिन दे के देखें, आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। क्योंकि पेट की प्रॉब्लम पशुओं में एक बहुत बड़ी रहती है। क्या-क्या प्रॉब्लम रहती है? एक तो पेट के कीड़ों की समस्या रहती है, एक, आप जब आपका पशु ब्याता है, ब्याने के बाद आपको लगता है कि आपके पशु का जो गर्भाशय है वो साफ होना चाहिए, तो आप हल्दी का सेवन अपने पशु को जिस टाइम ब्याता है उसके बाद जरूर दें। नेचुरल डिवर्मिंग आप इससे कर सकते हैं, नीम दें, हल्दी दें, इससे आपकी नेचुरल डिवर्मिंग हो जाएगी। और रेगुलर देंगे उसमें आपके पशु के कीड़े पक्का मरेंगे और बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। बहुत सारे पशुओं को दिक्कत रहती है, उनके कान बहुत बहते हैं, तो आपको हल्दी लेनी है और आपको फटकरी लेनी है, दोनों का लेप लगा के आपको हल्का हल्का सा लेप लगा देना है। एक हफ्ता में आपके पशु को अच्छे से आराम हो जाएगा। अगर आपके पशु को बहुत ज़्यादा निमोनिया रहता है, जुकाम रहता है, बहुत बार पशु बहुत जोर जोर के धांसते हैं, तो आपके पशु को जुकाम की या नाक से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, तो ये एक दिक्कत होती है। इसको भी आप हल्दी से ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अपने पशुओं को आप एकदम हल्दी देना स्टार्ट कीजिए, आप देखेंगे बहुत जल्द आपका पशु हष्ट-पुष्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अभी भी इसके फायदे खत्म नहीं हुए हैं, और भी पशु के शरीर में ये काफी फायदे करती है। आप अपनी फीड में चार पांच नेचुरल चीजें जरूर ऐड करें, सेंधा नमक, हल्दी, गुड़, चूना, फिटकरी, ये नेचुरल चीजें हैं। इनका जितना ज्यादा आप प्रयोग करेंगे आपके पशु उतने स्वस्थ रहेंगे। इंसान भी कर सकते हैं, ये नेचुरल चीजें हैं। तो दोस्तों बहुत कमाल की वीडियो थी, आगे की जिम्मेदारी सिर्फ आपकी है। आप इस वीडियो को शेयर जरूर करें, लाइक चाहे ना भी करें चलेगा, और हमारे चैनल से सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेके आते रहेंगे। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।